Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूं। तो देखिए, उत्तराखंड के महत्वपूर्ण एमसीक्यू की हमारी एक सीरीज चल रही है जिसका पार्ट 22 आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूं। इससे पहले इस सीरीज़ के 21 पार्ट्स हमारे YouTube channel study with aim पर अपलोड कर दिए गए हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू इन वीडियोज़ में प्रोवाइड कराए गए हैं। जिन लोगों ने इन वीडियो को नहीं देखा है तो हमारे YouTube channel study with aim पर विजिट करके देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू डिस्कस करेंगे जो कि आपके आगामी uttarakhand police, patwari, लेखपाल, बंदी रक्षक, LDC and other one day exam के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी लोग हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखें। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड 6.3 के यहाँ पे ग्रुप मेंबर्स हो चुके हैं। सुबह 10 बजे और शाम 8 बजे यहाँ पे क्विज का आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा अदर इंपॉर्टेंट अपडेट्स, पीडीएफ्स यहीं पे शेयर की जाती हैं। लिंक आपको उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में जन जागरण और आंदोलनों का इतिहास पुस्तक के लेखक हैं। देखिए, उत्तराखंड में जन जागरण और आंदोलनों का इतिहास पुस्तक के लेखक हैं doctor Yogesh Dhasmana. Option second बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए, डॉक्टर योगेश धस्माना जो हैं ये गोपेश्वर निवासी हैं, गोपेश्वर निवासी हैं डॉक्टर योगेश धस्माना। देखिए, डॉक्टर योगेश धस्माना साहित्यकार के साथ ही एक अच्छे पत्रकार, शोधकर्ता और इतिहासवेत्ता भी हैं। साहित्य संस्था साहित्यांचल की ओर से आयोजित सम्मान समारोह में डॉक्टर योगेश धस्माना को साहित्य के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए उन्नीसवां चंद्र ज्योति उन्नीसवां चंद्र ज्योति सम्मान से सम्मानित किया गया। तो आपसे पूछा जा सकता है 19वां चंद्र ज्योति सम्मान किसे दिया गया, तो ये दिया गया है डॉक्टर योगेश धस्माना को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन अनुसंधान संस्थान भवन का डिजाइन किस ब्रिटिश वास्तुविद ने किया? देखिए, वन अनुसंधान संस्थान ये स्थित है आपका देहरादून में। तो वन अनुसंधान संस्थान भवन का डिजाइन जो है ये ब्रिटिश वास्तुविद सी जी ब्लूमफील्ड ने किया। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए, देश के प्रथम वन विद्यालय की स्थापना 1878 ईस्वी में फॉरेस्ट स्कूल ऑफ देहरादून नाम से हुई, जिसके गठन की जो सलाह है ये ब्रिटिश ब्रैंडिस ने दी। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट डाउन कीजिए। ब्रिटिश ब्रैंडिस ने इसके गठन की सलाह दी थी। अठारह सौ चौरासी ईस्वी में इसका नाम बदलकर इंपीरियल फॉरेस्ट स्कूल रखा गया और 1906 ईस्वी में अनुसंधान कार्य के साथ जोड़ते हुए नाम इसका इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट रखा और स्वतंत्रता के बाद इसका नाम इंडियन फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट हो गया। देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में यूजीसी ने एफआरआई यानी वन अनुसंधान संस्थान को डीम्ड विश्वविद्यालय घोषित किया। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एफआरआई यानी वन अनुसंधान संस्थान का जो मुख्य भवन है ये ग्रीक और रोमन शैली में बनाया गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट कीजिएगा, ग्रीक और रोमन शैली में मुख्य भवन इसका बनाया गया है। मुख्य भवन के वास्तुविद जो हैं ये कौन हैं? ये हैं सी जी ब्लोमफील्ड। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्च 2021 में देश के पहले हीलिंग सेंटर की स्थापना कहाँ की गई? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको नोट कर लेना है। मार्च 2021 में देश के पहले हीलिंग सेंटर की जो स्थापना है ये की गई रानी खेत में। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए यह यह सेंटर जो है रानीखेत में कालिका कालिका नामक स्थान पर बनाया गया है और ये जापानी तकनीक पर जापानी तकनीक पर आधारित भारत का पहला हीलिंग सेंटर है। इस सेंटर को उत्तराखंड वन अनुसंधान ने विकसित किया है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है गाइस, आगामी एग्जाम के लिए आपको नोट कर लेने हैं। और वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक कर लीजिए और जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने बागेश्वर में स्थित स्वराज भवन का शिलान्यास किस वर्ष किया? तो देखिए महात्मा गांधी ने बागेश्वर में स्थित जो स्वराज्य भवन है इसका शिलान्यास किया वर्ष उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर है। उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में गांधी जी ने बागेश्वर में स्वराज मंदिर या स्वराज भवन भी इसको कहा कहा जाता है, स्वराज भवन या स्वराज मंदिर भी यहाँ पे दिया होगा, तो इस स्वराज मंदिर की भूमि का शिलान्यास किया था। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वयं सिद्धा योजना राज्य में कब आरंभ की गई? देखिए स्वयं सिद्धा योजना राज्य में वर्ष 2001 में आरंभ की गई। देखिए इंदिरा महिला योजना तथा महिला समृद्धि योजना के स्थान पर 2002-3 से संचालित इस योजना में समान स्तर की महिलाओं के स्वयं सहायता समूहों का गठन कर उनमें अल्प बचत एवं आंतरिक ऋण के अभ्यास विकसित किए जाते हैं। ऐसे ऋण से वे अपनी इच्छानुसार विभिन्न प्रकार के आय सृजन गतिविधियों को शुरू कर स्वावलंबी बनती हैं। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ग्रंथ में उत्तराखंड क्षेत्र के लिए उत्तर कुरु शब्द प्रयुक्त किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो ये ग्रंथ है आपका ऐतरेय ब्राह्मण। तो देखिए ऐतरेय ब्राह्मण जो है ये आपके ऋग्वेद की ऋग्वेद की एक शाखा है। ऐतरेय ब्राह्मण जो है ये ऋग्वेद की एक शाखा है। यह ब्राह्मण होत्र कर्म से संबद्ध विषयों का बड़ा ही पूर्ण परिचायक है और यही इसका महत्व भी है। इस ब्राह्मण के अंश भी उपलब्ध होते हैं जो ऐतरेय आरण्यक तथा ऐतरेय उपनिषद कहलाते हैं। ये आपको ध्यान में रखना है। ऐतरेय ब्राह्मण में चालीस अध्याय हैं। ऐतरेय ब्राह्मण जो है इसमें कितने अध्याय हैं? चालीस अध्याय हैं, जिनमें प्रत्येक पांच अध्यायों को मिलाकर एक पंचिका, पांच अध्यायों को मिलाकर पंचिका कहते हैं। इसको पंचिका कहा जाता है, पांच अध्यायों को मिलाकर। और प्रत्येक अध्याय में विभाग को कंडिका कहा जाता है। तो सारे ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट डाउन कर लीजिएगा। प्रत्येक अध्याय के विभाग को क्या कहा जाता है? कंडिका कहा जाता है। किसमें? ऐतरेय ब्राह्मण में। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किस स्थान पर बौद्धकालीन मूर्तियां प्राप्त हुई हैं? आपको बताना है कौन सा ऐसा स्थान है इसमें से जिसमें बौद्धकालीन मूर्तियां प्राप्त हुई हैं। तो ये स्थान है आपका ढिकुली। ऑप्शन फोर तो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ढिकुली, देखिए आपने नाम सुना होगा ढिकुली, ये जो है कत्यूरियों कत्यूरों कत्यूरियों की राजधानी थी आपकी ढिकुली, जो कि रामनगर में गर्जिया के पास स्थित है। रामनगर में ये गर्जिया के पास स्थित है ढिकुली नामक स्थान। रामनगर के गर्जिया नामक स्थान पर गर्जिया माता का मंदिर भी है और गर्जिया माता में महर्षि वाल्मीकि आश्रम के भग्नावशेष भी हैं। तो ये आपको सारे ध्यान में रखने हैं। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है। गाइस वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Most important top twenty MCQ daily आपको रात आठ बजे प्रोवाइड कराए जाते हैं, तो आप ये क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। आपके आगामी जो भी आपका स्टेट लेवल का एग्ज़ाम है उत्तराखंड का, तो उसके लिए ये क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। इसके अलावा आपको सुबह दस बजे स्टैटिक जीके जीएस क्वेश्चन भी प्रोवाइड कराए जाते हैं, उसमें भी most important one liner question आपको प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, तो आप उस क्लास को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। एक दो दिन से हिंदी की क्लास नहीं आ पा रही है, लेकिन कल से कोशिश करेंगे कि कंटिन्यू आपके हिंदी की क्लास भी आएगी, जो कि आपके आगामी uttarakhand police के लिए काफ़ी हेल्पफुल क्लास है। तो जितने लोग भी uttarakhand police की तैयारी कर रहे हैं वो लोग शाम साढ़े छः बजे उस क्लास को ज़रूर देखिएगा, हिंदी की क्लास को। आठ बजे ये क्लास आती है, तो डेली आप देख सकते हैं इन क्लासेस को, आगामी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, <clears throat> सॉरी किस चंद शासक ने तत्कालीन युवाओं को संस्कृत अध्ययन के लिए कश्मीर व काशी आदि स्थानों पर भेजा था? तो देखिए ये चंद शासक था रुद्रचंद, जिसने तत्कालीन युवाओं को संस्कृत अध्ययन के लिए कश्मीर व काशी आदि स्थानों पर भेजा था। रुद्रचंद ने राज्य के कुछ युवाओं को संस्कृत अध्ययन करने के लिए कश्मीर व काशी भेजा था। तो देखिए रुद्रचंद जो है ये आपका पैंतालीसवां चंद शासक था और इसी ने ही रुद्रपुर रुद्रपुर नगर की स्थापना की थी। रुद्रचंद के साथ रुद्रचंद के समय चार ग्रंथों की रचना हुई थी। तो आप कमेंट करके बताएं ये चार ग्रंथ कौन से हैं जिस जिनकी रचना रुद्रचंद के समय हुई थी। अगला देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, संरक्षण और विनाश पुस्तक के लेखक हैं। तो देखिए संरक्षण और विनाश इस पुस्तक के लेखक हैं सरला बहन। ऑप्शन थर्ड बिल्कुल राइट आंसर है। सरला बहन जो है ये एक अंग्रेजी गांधीवादी सामाजिक कार्यकर्ता थी। कुमाऊं क्षेत्र में इनके काम ने राज्य के हिमालयी जंगलों में पर्यावरणीय विनाश के बारे में जागरूकता पैदा करने में मदद की। इन्होंने चिपको आंदोलन के विकास के लिए भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और देखिए भारत में कई गांधीवादी पर्यावरणविदों को प्रभावित भी किया इन्होंने। मीराबेन के साथ एक थी आपकी मीराबेन, मीराबेन के साथ ये महात्मा गांधी की दो अंग्रेज बेटियों में से एक के रूप में जानी जाती है आपकी सरला बहन। अगला देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंडित किशन सिंह द्वारा तिब्बत से मंगोलिया तक का मार्ग सर्वेक्षण कब किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए पंडित किशन सिंह द्वारा किया गया है तिब्बत से मंगोलिया तक का मार्ग सर्वेक्षण, ये कब किया गया आपको बताना है। जिन लोगों का इसका आंसर आ रहा है जल्दी से कमेंट कीजिएगा। आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा कि ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट जरूर कीजिएगा। कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा लोग जितने भी जितने भी लोग आज की ये वीडियो देख रहे हैं कमेंट कीजिएगा, इससे हमको मोटिवेशन मिलता है नई से इंटरेस्टिंग वीडियो लाने के लिए, नई अच्छी से अच्छी इंटरेस्टिंग वीडियो लाने के लिए। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। तो देखिए किस पंडित किशन सिंह द्वारा तिब्बत से मंगोलिया तक का मार्ग सर्वेक्षण किया गया 1878 ईस्वी में। ऑप्शन फोर तो बिल्कुल राइट आंसर इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अंग्रेजों को भारत से निकाल दो नामक पुस्तक किसकी है? अंग्रेजों को भारत से निकाल दो ये पुस्तक है भैरव दत्त धूलिया की। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए भैरव दत्त धूलिया, इनका जन्म मई 1901 ईस्वी में पौड़ी के मदनपुर गांव में हुआ था। पौड़ी के मदनपुर गांव में इनका जन्म होता है भैरव दत्त धूलिया को। और भैरव दत्त धूलिया और भक्त दर्शन, दो लोग थे भैरव दत्त धूलिया और कौन थे? भक्त दर्शन।
तो इनके संयुक्त संपादकत्व में उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में लैंसडाउन पौड़ी से कर्मभूमि कर्मभूमि आपने नाम सुना होगा, कर्मभूमि समाचार पत्र, तो इसका प्रकाशन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में भैरव दत्त धूलिया और भक्त दर्शन इन दोनों के संयुक्त संपादकत्व में शुरू किया गया था। बाद में केवल भैरव दत्त धूलिया ही इस पत्र के संपादक रहे और यह पत्र गढ़वाल में स्वतंत्रता संग्राम की गतिविधियों तथा गांधी जी के कार्यकलापों व नीतियों के प्रचार का सबसे महत्वपूर्ण माध्यम था। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुमाऊं इतिहास का रॉबर्ट ब्रूस किसे कहा जाता है? देखिए कुमाऊं इतिहास का रॉबर्ट ब्रूस कहा जाता है पुरुषोत्तम पंत को। ऑप्शन सेकंड बिल्कुल राइट आंसर है। पुरुषोत्तम पंत जो है ये रुद्रचंद का सेनापति था, रुद्रचंद का सेनापति था पुरुषोत्तम पंत। और इसका उपनाम पूछा जाए तो आपसे इसका उपनाम था पुरखू पंत। पुरखू पंत जो है ये पुरुषोत्तम पंत का उपनाम था, जो कि मूल रूप से पिथौरागढ़ का निवासी था। ये मराठी ब्राह्मण जयदेव का पुत्र था। मराठी ब्राह्मण जयदेव जो है इनका पुत्र था पुरुषोत्तम पंत। सीरागढ़ से मल्ल राजाओं को भगाने में पुरुषोत्तम पंत का मुख्य योगदान था। तो सीरागढ़ के मल्ल राजा हरिमल्ल थे उस समय, राजा हरिमल्ल को इसने सीरागढ़ से भगा दिया था। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गढ़वाल सर्वदलित परिषद का गठन 1928 में किसने किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। गढ़वाल सर्वदलित परिषद का गठन 1928 में हुआ और इसका गठन जो है ये किसने किया? जयानंद भारती ने। ऑप्शन थर्ड बिल्कुल राइट आंसर है। आज के जो वीडियो है ना इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रखे गए हैं, आप कोशिश कीजिएगा कि सारे क्वेश्चन आप नोट डाउन कीजिए, आपके आगामी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो देखिए जयानंद भारती, इनका जन्म 17 अक्टूबर अठारह सौ इक्यासी ईस्वी को पौड़ी के अरकंडाई गांव में हुआ। जयानंद भारती ने आर्य समाज की जो है दीक्षा ली थी। आर्य समाज की इन्होंने क्या ली थी? दीक्षा ली थी। दीक्षा लेने के बाद इनका नाम जो है जयानंद आर्य पथिक हो गया था। आपसे पूछा जा सकता है कि जब जयानंद भारती ने आर्य समाज की दीक्षा ली तो उसके बाद इनका नाम क्या हो गया? तो इनका नाम हो गया था जयानंद आर्य पथिक। गढ़वाल में इन्होंने छुआछूत और डोला पालकी जैसी कुप्रथा के विरुद्ध आवाज उठाई थी। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंवार राजाओं के काल में कौन सा काव्य रचा गया था? आपको बताना है कि इनमें से कौन सा काव्य है जो कि पंवार राजाओं के काल में रचा गया था। तो देखिए ये इसका राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी सभी काव्य, गढ़ राजवंश काव्य, सुदर्शनोदय काव्य और मानोदय काव्य, तीनों काव्य जो हैं ये पंवार राजाओं के काल में रचे गए थे। गढ़ राजवंश की बात करें तो ये रचना जो है ये ब्रज भाषा में इसकी रचना हुई थी। किस भाषा में? ब्रज भाषा में गढ़ राजवंश काव्य की रचना हुई थी। और इसकी रचना किसने की थी? मौला राम ने इसकी रचना की थी। मानोदय काव्य की बात करें तो मानोदय काव्य मानशाह के समय एक थे भरत कवि, आपने नाम सुना होगा भरत कवि का। भरत कवि जो थे ये किसके शासनकाल में थे? मानशाह के शासन, पंवार शासक मानशाह के शासनकाल में थे, जिसने मानोदय काव्य की रचना की थी। भरत कवि ने ही मानोदय काव्य की रचना की थी। भरत कवि ने मानोदय काव्य की रचना किस भाषा में की थी ये भी पूछा जा सकता है। तो संस्कृत भाषा में, संस्कृत भाषा में मानोदय काव्य की रचना हुई थी। तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। सुदर्शनोदय काव्य की रचना किस कवि द्वारा की गई, ये आपको कमेंट करना है। कमेंट कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा लोग। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक वर्ष पांचवें धाम यात्रा जिसको खतलिंग रुद्रा देवी यात्रा भी कहा जाता है, तो प्रत्येक पांचवें धाम यात्रा या खतलिंग रुद्रा देवी यात्रा का आयोजन किया जाता है। तो ये किया जाता है आपके टिहरी में। ऑप्शन सेकंड बिल्कुल राइट आंसर है। यह यात्रा टिहरी जनपद में हर वर्ष सितंबर माह में, सितंबर माह में होती है। खतलिंग रुद्रा देवी यात्रा हर माह सितंबर माह में होती है। और ये यात्रा घुत्तू से लेकर, घुत्तू से लेकर भृगु गंगा के उद्गम तक जाती है। कहाँ से कहाँ तक जाती है ये भी पता होना चाहिए। घुत्तू से लेकर भृगु गंगा के उद्गम तक ये यात्रा जाती है, खतलिंग रुद्रा देवी यात्रा। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, उतियासु बांध परियोजना किस नदी पर निर्मित है? बांध परियोजना ये निर्मित है अलकनंदा नदी पर। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। उतियासु बांध परियोजना पौड़ी जिले के अलकनंदा नदी पर निर्मित है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है। गाइस वीडियो पसंद आ रही है प्लीज लाइक कीजिएगा और कमेंट जरूर कीजिएगा। और जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। अगला है, राज्य में सबला योजना की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? देखिए राज्य में सबला योजना की शुरुआत होती है वर्ष 2010 में। ऑप्शन फोर तो बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए सबला योजना 19 नवंबर 2010 को शुरू की गई। इस योजना के तहत 11 से 18 वर्ष की किशोरियां जो स्कूल नहीं जाती उनका विकास सुनिश्चित करना है। सर्वप्रथम चार जिलों, ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले चार जिलों में इस योजना की शुरुआत की गई थी। ये जिले कौन-कौन से हैं? ये जिले हैं चमोली, उत्तरकाशी, नैनीताल और हरिद्वार। सबसे पहले इन चार जिलों में इस योजना की शुरुआत की गई थी। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा दर्रा बागेश्वर और पिथौरागढ़ को जोड़ता है? तो आपको बताना है इनमें से कौन सा दर्रा है जो बागेश्वर और पिथौरागढ़ को जोड़ता है। ये दर्रा है आपका ट्रेल पास दर्रा। ऑप्शन सेकंड बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए श्रृंगकंठ दर्रे की बात करें, ये दर्रा पिथौरागढ़ पिथौरागढ़ व चमोली को जोड़ता है। सिनला दर्रा जो है ये आपके दारमा और व्यास घाटियों को, दारमा और व्यास घाटियों को जोड़ता है। और बारातोही दर्रा जो है, सॉरी श्रृंगकंठ दर्रा जो है ये उत्तरकाशी व हिमाचल प्रदेश को, लिख लीजिए आप, उत्तरकाशी, उत्तरकाशी व हिमाचल प्रदेश को जोड़ता है, हिमाचल प्रदेश को जोड़ता है आपका श्रृंगकंठ दर्रा, जिसकी ऊंचाई 1500 मीटर है। श्रृंगकंठ दर्रे की ऊंचाई कितनी है? 1500 मीटर। नोट डाउन कर लीजिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके अलावा बात करें सिनला दर्रा की, तो सिनला दर्रा दारमा व व्यास घाटियों को जोड़ता है। और आपका बारातोही दर्रा जो है ये किसको जोड़ता है? पिथौरागढ़, पिथौरागढ़ व चमोली को। तो ये चीज़ें ध्यान में रखनी है आपको। श्रृंगकंठ दर्रा उत्तरकाशी हिमाचल प्रदेश को जोड़ता है, सिनला दर्रा दारमा और व्यास घाटियों को, और बारातोही जो है ये पिथौरागढ़ व चमोली को जोड़ता है। और आपका ट्रेल पास दर्रा ये बागेश्वर और पिथौरागढ़ को जोड़ता है। चारों दर्रे आपको ध्यान रखने हैं। अगला देखिएगा, हार्डी जलप्रपात किस जिले में स्थित है? देखिए हार्डी जलप्रपात जो है ये आपका है देहरादून में। ऑप्शन फोर तो बिल्कुल राइट आंसर है। इसके अलावा देखिए टाइगर फॉल प्रपात ये भी देहरादून में स्थित है। टाइगर फॉल प्रपात चकराता, देहरादून के चकराता में स्थित है। इसकी ऊंचाई 50 मीटर है टाइगर फॉल प्रपात की। चकराता से टाइगर फॉल तक ट्रैक मार्ग से जाया जाता है। अगला देखिएगा, लास्ट क्वेश्चन है आज की इस वीडियो का, नंदा देवी जैव आरक्षित क्षेत्र किस जनपद में स्थित है? नंदा देवी जैव आरक्षित क्षेत्र जो है ये आपके है चमोली जनपद में। ऑप्शन फोर तो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ओके गाइज, आज के वीडियो में इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए, और जिन लोगों ने अभी तक हमारी YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं एक नई इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।